क्या सानी दियोल और दुलकर सल्मान की चुप, आरबालकी की चुप बॉक्स आफिस पर शोर मचाएगी? हलो फ्रेंज नमस्कार और वेल्कम टू कोमल नहाथा ओफिशल इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं आज रिलीज हुई फिल्म, सिनमा घरों में रिलीज हुई फिल्म, चुप को लेकिन सबसे पहले आपको याद दिला दूँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इस वीडियो को देखने के तुरंद बाद जरूर कीजेगा चुप एक साइकलोजिकल थ्रिलर है यह कहानी है एक साइकोपैथ की एक साइकोपैथ जो फिल्म क्रिटिक्स की हत्या करता है एक के बाद एक फिल्म क्रिटिक्स की हत्या होती है और इन सब हत्याओं में, इन सब murders में एक pattern है और इसलिए ऐसे लगता है कि ये एक psychopath killer या serial killer का काम है लेकिन फिर भी police कुछ भी नहीं कर पाती है इस investigation में आगे नहीं बढ़ पाती है इस investigation को lead कर रहे है police officer Arvind Mathur यानि सनिदियोल अब दियारद्यविट्स एंड, क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, पता नहीं and critics जो है, वो आवाज मचा रहे है, शोर मचा रहे है कि हमें हमारी security, हमारी safety चाहिए police has to make us feel secure, make us feel safe जब police से culprit पकड़ा नहीं जाता है तो police critics से कहती है कि आप अपने reviews कुछ समय के लिए tone down कर दीजिए but of course the critics don't agree उसके बाद Arvind Mathur Zenobia यानि पूजा भट की मदद लेते है Zenobia is known to understand the psychology of psychopaths और Zenobia और Arvind Mathur अब एक साथ काम करते है इस कहानी में एक love track भी है love angle भी है, वो है Neela Menon और Danny के बीच में Neela Menon एक journalist है जो reviewer बनना चाहती है played by Shriya Dhanvantari और Danny जो florist है वो है played by Dulkar Salmar तो कहानी कुछ इस प्रकार की है ultimately क्या police उस serial killer, उस psychopath killer को पकड़ पाती है या नहीं पाती है उसका motive क्या होता है in killing film critics and mind you, सिर्फ film critics जो negative लिखते हैं या one star, one and a half stars देते हैं उनको या उनके पीछे नहीं जाता है कई बार तो जो critics चार और पांच stars देते हैं उनकी भी हत्या होती है तो what is his motive that is revealed in the end plus love story का क्या होता है Neela Menon और Danny की love story का क्या होता है तो यह सारांच में कहानी है आईये सबसे पहले dissect करते हैं या यू कईये analyze करते हैं इस film की कथा, पटकथा और सौमबादों को इस film की कहानी लिखी है आर बालकी ने जो की इस film की director भी है और को screenplay writer भी है तो कहानी में implausibility factor साफ नजर आता है कहने का मतलब है कि इस प्रकार की कहानी को digest करना बहुत मुश्किल है सबसे पहली बात तो ये कि critics जो काम कर रहे है वो इतना important है कि कोई आदमी उतारू हो जाए उनकी हत्या करने के लिए ये बात गले नहीं उतरती है जिहां public reviews पढ़ती है फिल्म के reviews पढ़ती है और फिल्म का गलत है फिल्म रव्यूस को चाहे लोग कितना भी पढ़ है लेकिन इतना इंपॉर्टन्स को ही नहीं देता है कि वो इस बात को डाइजस कर ले कि कोई इंसान है जिसे रव्यूस या रिव्यू लिखने वालों से इतनी घ्रणा है कि वो उनकी हत्या कर डाले So the plot point itself is very very flawed and इसलिए ये story digest करना मुश्किल हो जाता है फिल्म का screenplay लिखा है आर बाल की, राजा सेन और रिशी विर्मानी ने और क्योंकि starting point ही इतना कमजोर है उन्होंने जो drama weave किया है वो भी बहुत ज्यादा ground hold नहीं कर पाता है First half तो बहुत slow and boring है Second half में of course drama का pace pick up होता है लेकिन फिर भी क्योंकि वो ground या वो point जिस पर पूरी story पूरा drama टिका हुआ है वो ही इतना कमजोर है इसलिए audience को digest नहीं हो पाता है screenplay भी इसके अलावा भी बहुत सी खामिया है screenplay में For instance, एक point आता है जहांपर police critics से request करती है कि आप कुछ समय के लिए अपने reviews tone down कीजिए क्योंकि एक के बाद एक film critic की हत्या हो रही है And critics नाराज हो जाते हैं वो कहते हैं How can we compromise with our reviews? How can we compromise on our integrity and honesty? लेकिन कुछ समय बाद ही वही critics announce करते है कि जब तक हमारी सुरक्षा ना हो तब तक हम film reviews ही नहीं लिखेंगे तो ये बड़ा आपटा लगता है पहले जब police आप से कहती है आप कहते है नहीं हो सकता है और उसके बाद police ने जो कहा है उससे कई आगे बढ़कर आप और भी खतरनाक step या extreme step लेने की बात करते है So it is points like these which make the audience feel कि story and screenplay में conviction इतना कम है कि कुछ भी कहीं भी डाल दिया गया है Screenplay बहुत ज़्यादा class appealing भी है For instance, एक track है जो हमें ये बताता है कि वो serial killer सिर्फ उन critics के पीछे जाता है उन critics की हत्या करता है जो अपने reviews में उसे एक story देते हैं जिसे वो उनके murder में replicate कर सकता है ये बाद शायद आपको अभी नहीं समझ में आए लेकिन जब आप film देखेंगे आप समझेंगे मैं क्या बोल रहा हूँ तो उस प्रकार की thinking of the serial killer बहुत ज्यादा confusing और बहुत ज्यादा class appealing है जो love track है Danny और Neela Menon का उसमें भी वो warmth या वो romantic feel नहीं आती है so overall the screenplay is extremely weak and most importantly because it rests on a weak foundation फिल्म के dialogues भी इन तीनों राइटर्स ने लिखे है and most of the places dialogues ordinary है कुछ जगा पर कमजोर भी है यह तो ही बात script की अब एक नसर डालेंगे एक्टर्स के performances पर Sunny Diol ने अरविंद माथूर की भूमी का बड़े ही समझदारी से और बड़े ही conviction के साथ sincerity के साथ निभाई है दुलकर सल्मान जो Danny बने है he's done a fine job क्योंकि बहुत difficult character है बहुत difficult role है लेकिन इंस्पाइड अगर उनका किर्दार या उनका परफॉर्मेंस लोगों के absolutely दिल में नहीं उतरता है वो सिर्फ इसलिए क्योंकि script कमजोर है उनका काम तो वाकई में अच्छा है Shriya Dhanvantari in the role of Neela Menon is all right but उनको करने के लिए बहुत जयादा थोस नहीं है कुछ शी दोस नहीं है she doesn't really contribute too much to the real drama Pooja Bhatt lends good support as Zenobia Saranya Ponvanan, जो Neela Menon की मम्मी बनी है she provides some entertaining moments with a natural performance Rajiv Ravindranath as Sanit Diol's assistant makes his presence felt Amitabachan एक छोटे से cameo appearance में नजर आते है and he definitely lends a lot of star value Adhyayan Suman भी एक special appearance में है but he doesn't really impress there's nothing much in his role or in his performance वाकि और भी actors है जिन्होंने अपना-पना काम सही अंदाज में किया है तो ये तो ही बात actors' के performances की आईए अब एक नजर दालते हैं direction और अन्य technical aspects पर आर बालकी के निदेशन में ये film बनी है and हालांकि कुछ जगह पर आपको बहुत अच्छे directorial touches नजर आते हैं लेकिन overall the narration is slow and not very engrossing again it boils down to the weak script or the weak foundation of the script जिस topic पर आर बालकी ने कहानी लिखी है screenplay को write किया है and film का narration किया है that point itself is so weak कि उनका narration कुछ जगह पर बहुत अच्छा है लेकिर overall it does not have the required impact film में संगीत दो टाइप का है एक तो गाने जो specifically इस फिल्म के लिए बनाये गए है and पुरानी गुरुदत की फिल्मों के गाने भी है of course पुराने गाने जो है वो दिल को कानों को बहुत थंड़क पुचाते है because they are all hit numbers Amit Rivedi का संगीत इस फिल्म के लिए जो बनाये गया है with lyrics by Swanand Kir Kiri अच्छे songs है लेकिन popular नहीं है गानों के बोल भी वजंदार है लेकिन क्योंकि the tunes are not very popular they have not really been popularized too much इसके वो मज़ा नहीं आता है फिल्म की background music भी ठीक ठाक ही है cinematography by Vishal Sinha is good in fact very good और Nayan Bhadra की editing इस से ज्यादा शाप हो सकती थी तो all in all चुप box office पर कुछ खास शूर नहीं कर पाएगी in fact ये box office पर नहीं चल पाएगी क्योंकि जिस मुद्दे पर ये फिल्म बनी है वो मुद्दा audience को बहुत ज्यादा interesting नहीं लगेगा अफकॉर साथ में ये कहूंगा कि आज national cinema ये मनाया जा रहा है जहां पर सारी फिल्मों की tickets 75 रुपीज पर बिक रही है और इसलिए आज footfall cinema घरों में अच्छे होंगे because the ticket rates are so low लेकिन कल से ये भीड कम हो जाएगी तो दोस्तों कैसा लगा हमारा review of job comment section में जाकर अपने comment ज़रूर पोस्ट कीजेगा और अगर आपने भी film देख डाली है तो comment ज़ारा हमें ये भी बताइएगा